तो यहां पर हम कर रहे हैं आपका जो ट्राफिक रूल्स और आपने नहीं देखिए तो आप वीडियो सेक्षिन में जाके उन्हें देख सकते हो प्लेलिस्ट आपकी पूरी बनी हुई है आप वहाँ पर सभी वीडियो को एक साथ देख सकते हो तो अगर आप चैनल पर पहली पर आया तो अपली चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लिजिए और नाटिफिशन बेल को आउन कर लिजिए ताकि आने वाले सब्सक्राइब देख आप तक रगुलर्ली पहुंचते रहे तो चलिए शुरू करते हैं और इस वीडियो का पीडियो का पीडियो आपको वा अमित्षा या प्रकास जावरेकर तो इस कॉश्चन का राइट अंसर है काफी कॉमन कॉश्चन है आपको इसका पता होगा तो इसका राइट अंसर आपको ऑप्शन नमबर वन नितिन जाराम गड़करी जो है प्रजाइन टाइम के सडग परिवहन एवन राजगमार मंत्री है अब यहां पर कुछ कॉश्चन इस वीडियो में हमने इंक्लूड किये हैं आपके परिवहन मंत्राले से संबंदित एचाटी से संबंदित वा फस्ट एट से संबंदित तो आपको वीडियो को एंड तक देखना और ध्यान से दिखना क्योंकि मोस्ट इंपॉर्टन कॉश मंत्री के बारे में पूँछा है जो आपका सड्क परिवहन एवन राजमार्ग मंत्री है वो आपके नितन जैर्म गट्री है लेकिन सड्ग परिवहन एवन राजमार्ग राज्य मंत्री कौन है आपको बताना है अनुराग ठाक अको मंत्री के साथ साथ आपके स्टेट मंत्री आपके स्टेट मिनिस्टर्स भी होते हैं जैसे कि अनुराग ठाकुर के बारे में आप जानते होंगे अनुराग ठाकुर प्रजेंट टाइम पर आपके स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर है जैसे कि हमारी फाइनेंस मिनिस्टर है श्री पूपको यह याद रखना है option number 20 का right answer है next आपका question number 3 HRTC से related caution है आपको ध्यान से पढ़ना है अब यहां पर questions को देखके आपको लगेगा कि questions का जो है level हाई है काफी tough है लेकिन आपको यह ध्यान में रखना पड़ेगा कि इस बार का जो HRTC का exam है वो अपका public service commission ले रहा है और public service commission जो है एक level तक ही आपका caution set करेगा तो अमें सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए सब कुछ साथ में लेकिछ चलना है तो question number 3 को अपको ध्यान से पढ़ना है पूछा गया कि HRTC को सर्व शेट शेहर की श्रेणी की तहट रहतांग दर्रे और मनाली के आसपास electric बसों का संचालन परियोजना के लिए जो है सरहनिये पहल से किस वर सम्मानित किया गया था दोजा 14 में दोजा 16 में दोजा 18 में ये दोजा 20 में तो काफी important questions है आप HRTC के अगर official website में जाओगे तो वहां पर आपको awards के section में जो आपके HRTC को awards दिये हैं उस section में जाओगे तो वहां पर आपको ये caution मिल जाएगा वहां पर सारी details इसके regarding आपको मिल जाएगी HRTC को सर्व शेट शेहर की श्रेणी के तहर जो है रहतांग दर्रे और मनाली के आसपास electric बसों के संचालन ये परियोजना थी HRTC की और इस परियोजना के लिए सराहनी पहल सराहनी पहल से समानित किया गया था गौर्मेंट ने गौर्मेंट आफ इंडिया ने आपको पताने किस वर्ष किया गया था तो इसका राइटर बनता आपका option नमबर सी यानि और 2018 में 2018 में इस तरहनी पहल से समानित किया गया था जो आपकी रहतांग दर्रे और मनाली के असपास electric बसों के संचाल के लिए प्रयोजना शुरू की थी एचाटी से ने तो आपको याद रखना है नेक्स का कॉशन नमबर अब यहां पर आपको और भी डिटेल याद रखनी है यह अवार्ड यह आपका सम्मान दिया गया था एचाटी सी को यह दिया गया था ministry of housing and urban affairs government of India के दोरा चार नमबर 2018 को नागपूर में यह सम्मानित किया था एचाटी सी को नेक्स्ट आपका कॉशन नमबर फूर कॉशन नमबर फूर भी इसी से सम्मान दिता है आपको त्यान से पढ़ना है आपको कंफ्यूज नहीं करना है HRTC को मनाली से रहतांग दर्रे और अन्य क्षेत्रों के लिए लेक्ट्रिक बसों के संचालन के लिए स्कॉर्च order of merit award से कब समानित किया गया था अब हमने सरहनी पहल जो government of India के दोरा सरहनी पहल से समानित किया गया था वह आपका दोजा 18 में किया था लेकिन यहाँ पर आपक से समानित किया गया है HRTC को आपको पताना है कब किया गया है वाइस उन दोजा सोला को 22 जून 27 को 22 जून 25 यह बाइस उन दोजा 18 को तो इसका राइडिंस आपका option नमबर 4 बाइस जून दोजा अठारा को जो है HRTC को स्कॉर्च ओर्डर ओफ मैरिट अवार्ड से समानित किया गया था रहतांग दर्रे और अन्यक शेत्रों में अलेक्ट्रिक बसों के संचालन के लिए आपको यह याद रखना है नेक्स्ट अपका question number five अब question number five आपका first aid से सम्बंदित है first aid जो है आपका compulsory है अगर आप conductor का exam दे रहे हो तो यह compulsory है आपको पता होगा और यहां से कॉछन भी पूछे जा सकते हैं तो यहां पर हम कुछ कॉछन स्वास्टेट से सम्द्द डिसकस करेंगे यहां पर पूछा गया कि एक घाव जहां तोचा के नीचे नरम उत्तक और रक्त वाहिका को नुकसान होता है उसे कहा जाता है क्या उसे क्या कहा जाता आपको बताना है तो इसका राइटन से आपका option number one यानि उसे एक खरोंच कहा जाता है आपको याद रखना है एक घाव जहां तोचा के नीचे नरम उत्तक और रक्त वाहिका को नुकसान होता है उसे खरोंच कहा जाता है option number one इसका right answer है next आपका question number six पूछागे कि रक्त स्त्राव घाव की दे एक dressing, एक साफ dressing के साथ सीधे दवाव लागू करें, दवाव बिंदू पर दवाव लागू करें, घाव बढ़ाना या इनमें से कोई नहीं तो इसका right answer आपका option number one यानि एक साफ dressing के साथ सीधे दवाव लागू करना जो है वो पहला कदम होता है क्योंकि जब भी आपकी रोकना होता है, तो वहाँ पर एक साफ dressing से सीधे दवाव लागू किया जाता है, तो ये पहला कदम होता है, option number one इसका right answer है, next step का पूछा गया है कि आपातकाल की स्थिती में, शरीर के तरल प्रदार्थों के संपर्क में आने पर क्या पहना चाहिए, यानि आपको यहाँ प पर बचाव के बारे में पूछा गया कि यदि आप किसी अपातकाल स्थिती में पहुंसते हो, तो वहाँ पर जो आपकी bleeding body है, bleeding body के तरल पदार्थों के संपर्क में आने से रोक के लिए आपको सबसे पहले क्या पहना चाहिए, तो इसका right answer है, आपका option number one, यानि सुरक्षा सुरक्षात्मक दस्ताने जो है, पहना compulsory है, जो bleeding body के जापके blood तरल पदार्थ है, उनको संपर्क में आने से रोकने के लिए जो है, सुरक्षात्मक दस्ताने पहना जो है, अनिवार्या है, option number one, इसका right answer है, next step का, question number eight, पूछा गया कि एक गंभीर allergy के साथ, हर समय हतात होने वाले व्यक्ति को अपने साथ हमेशा क्या रखना चाहिए, तो यदि कोई व्यक्ति गंभीर allergy से ग्रसित है, तो उसे अपने साथ हमेशा क्या रखना चाहिए, insulin, paracetamol, या फिर आपका adrenaline, epipane, या फिर aspirin, तो आपका जो medical council के दोरह सजेस्ट किया गया है, आपका ये guideline दी कि यदि कोई गंभीर allergy के साथ हर समय हतात होने वाला व्यक्ति है, तो उसे अपने साथ हमेशा adrenaline, epipane, रखना जरूरी है, उसे हमेशा अपने साथ adrenaline, epipane, रखनी चाहिए, क्योंकि ये आपकी allergy में काफी work करती है, तो आपकी workable होती है, तो आपको याद रखना है, option number C, इसक कुछ important questions, यहाँ पर आज की वीडियो में इतना ही question थे, I hope आपके लिए beneficial होंगे, आपको ध्यान से इन questions को पढ़ना है, PDF आपको WhatsApp ग्रूप या टाइलिगाम चैनल में मिल जाएगा, आप description box में लिंक दिया गया, आप वहाँ से join कर सकते हो, तो आज के लिए इतना ही, मिलता आप तक regularly पहुंचते रहे हैं, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thanks for watching, best of luck for a bright future.